देखिए इन Parallel कॉम्बिनेशन में हम जो सेल्स जोड़ने जा रहे हैं उसमें एक दिक्कत आ रही है। यहाँ पर हम दो केस लेके चलेंगे। ईएमएफ अभी देखिए, अब आप कहेंगे साहब इसके पहले वाले केस में आपने, अ, सीरीज में ईएमएफ अलग-अलग हो तो, तो कर दो, ऐड कर दो सबको। लेकिन अगर आप माने, माने एन सेल्स हैं और एक का वन है, एक का टू है, एक का फिफ्टी है, एक का सिक्सटीन है, एक का ट्वेंटी है, एक का ट्वेंटी फाइव है, एक का वन हंड्रेड है, जोड़ पाओगे? एन तक कैसे जोड़ोगे? वह एन तक जोड़ने के लिए कोई सीरीज होनी चाहिए ना, A P G P H P, कोई, कोई रूल्स को फॉलो करना चाहिए। तो वहाँ एक दिक्कत होती है, यहाँ भी दिक्कत होती है, लेकिन यहाँ पर हम करने की कोशिश करेंगे। Parallel में पहला केस हम लेके चलेंगे when EMF is same, EMFs are same, यानी पहले हम मानेंगे कि भाई ईएमएफ सबके सेम है तब क्या होगा। ठीक है, पहले समझ लीजिए, लिखना ना शुरू कर दिया करिए। तो हम क्या करते हैं, ये है सेल, एक सेल, और ये है इसका इंटरनल रेजिस्टेंस, ये है दूसरी सेल, और ये है इसका इंटरनल। इसी प्रकार से बहुत सारी सेल्स हैं, और ये एन सेल है, और ये है इसका इंटरनल, और ये सब के पॉजिटिव एक पॉइंट से जुड़ेंगे और सब के निगेटिव एक पॉइंट से जुड़ेंगे। ठीक है, और सबके ईएमएफ कैसे हैं? सेम, सबके ईएमएफ सेम है और सबके इंटरनल रेजिस्टेंस भी सेम है। अलग-अलग नहीं हम दे रहे हैं, अभी अलग-अलग वाला बताएंगे आपको। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, करंट भी सेम फ्लो कराएंगे। ठीक है, हमें उससे मतलब नहीं है। अच्छा सुनिए ध्यान से, यहां से जो एक आयन निकला, ठीक है, यहां पर ये ए पॉइंट है, ये पॉइंट बी है, सावधान। यहां से जो आयन निकला, इस सेल ने एनर्जी दी ई, एनर्जी ई मतलब क्या होता है, एनर्जी तो होती है। आप कहेंगे अच्छा एनर्जी कहाँ होती है, अरे डब्ल्यू बाई क्यू एनर्जी तो होती है, ये एनर्जी पर यूनिट चार्ज, और वो लेके यहाँ पर आया, ये वाला भी लेके यहाँ पर आया, दोनों ने टिफिन खोला तो सेम चीज थी, अरे तुम्हें, तुमको ही बर्गर, हमको ही बर्गर, तो एक ही किचन से धोके आया है ना। यहाँ से जो आयन निकला उसको बैटरी कौन सी मिली थी, ये, और यहाँ पे आने के बाद रास्ते में कहीं बैटरी और मिली, सेल कहीं मिली नहीं मिली, तो उसको एनर्जी उतनी तो मिलेगी ना। तो सभी का ईएमएफ क्या होगा, यानी टोटल ईएमएफ ऑफ सर्किट कितना होगा, टोटल ईएमएफ कितना रहेगा, ई रहेगा। यानी अगर आप सीरीज में कॉम्बिनेशन, सॉरी Parallel में कॉम्बिनेशन करते हैं तो ईएमएफ चेंज नहीं होता, जो एक का होगा वही सबका, पूरे सर्किट का होगा। ठीक है, अच्छा टोटल इंटरनल रेजिस्टेंस हमने मान लिया, टोटल इंटरनल रेजिस्टेंसेस वो हमने मान लिया आर वन, ये टोटल इंटरनल हमने आर वन माना है। तो टोटल ईएमएफ कितना हो गया, टोटल रेजिस्टेंस कितना आर वन हो गया। ये जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो काहे में जुड़े हुए हैं, Parallel में जुड़े हुए हैं। तो यानी कि यहाँ पर one upon R one is equal to one upon R plus one upon R plus कितनी बार, टू एन टाइम्स। ये बहुत टेढ़े मेढ़े बने, ध्यान से देख लीजिएगा। तो यानी कि यहाँ क्या होगा, one upon R one is equal to N upon R. तो आर वन क्या होगा, आर अपान एन। अब देखो ध्यान से, ये सभी मिलकर के किसी एक्सटर्नल रेजिस्टेंस में करंट को भेजेंगे। भाई हमें रिक्वायरमेंट तो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस में है ना, हमको गाड़ी स्टार्ट करनी, कुछ भी स्टार्ट करना है कहीं पर भी, यहाँ पर करंट को भेज रहे हैं, सबने करंट भेजी है। अब आप कहेंगे करंट दिखाया क्यों नहीं, कोई ज़रूरत हमको है नहीं यहाँ, इसलिए नहीं दिखाया हमने, ये करंट है, ठीक है। तो total resistance of the circuit कितना होगा, इसको उठा के उसमें प्लस कर दो, तो total resistance of the circuit, total resistance of the circuit हो जाएगा आर वन प्लस आर बोले तो R upon N plus R बोले तो R plus N R upon N. लफड़ा हो गया, एन घुस गया जाकर के कैपिटल आर के साथ में। डायग्राम तो क्लियर है, रब कर दें, डायग्राम बना लिया ना, डायग्राम को रब कर देते हैं। अब देखो, जब हम करंट की बात करेंगे तो करंट इन द सर्किट की बात करते हैं, करंट इन द सर्किट की बात हो रही है, current in the circuit I is equal to क्या होगा, टोटल ईएमएफ, टोटल ईएमएफ कितना है ई, और टोटल रेजिस्टेंस कितना है ये R plus N R upon N ऊपर चला जाएगा, तो ये करंट आपको सर्किट में मिलेगी, ठीक है। इसे नोट करिए। फिर स्पेशल केस की बात करते हैं। यहाँ पर स्पेशल केस लेते हैं हम, ये गड़बड़ चलेगा अभी तो दो चार दिन उसी से चले। यहाँ पर स्पेशल केस लेते हैं हम, special case, case number one. अब देख, दिक्कत है एन तो उसके साथ जुड़ा हुआ है, तो केस नंबर वन करेंगे when R is greater and greater than capital R, यानी कि जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो एक्सटर्नल की रेस्पेक्ट में, ठीक है। तो यहाँ पर आई की वैल्यू क्या हो जाएगी, किसको हटाएँगे, N E upon R, N times मिलेगा। वही इंटरनल रेजिस्टेंस किसका है, एक सेल का है ना, तो एक सेल अपना लड़े भिड़े, दूसरा तो अपना काम कर ही रहा है, एक कान लगाया है उधर, कहाँ लड़ाई हो रही है, ठीक है। अच्छा, करंट बाई वन सेल क्या होगी, अगर हम कहें करंट बाई वन सेल, एक सेल कितना करंट दे रही है, ई बाई आर, इसको हम I one मान लें तो आपको जो I current मिल रही है वो एन टाइम्स मिल जाती है। यानी अगर आपको ज़्यादा करंट चाहिए और इंटरनल रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है और करंट भी ज़्यादा चाहिए तो आप काहे में लगाओगे? Parallel में। केवल सीरीज Parallel से काम नहीं चलेगा, ये भी देखना पड़ेगा कि उसका जो इंटरनल रेजिस्टेंस है वो किस तरह बिहेव कर रहा है, ठीक है। भाई ये तो बढ़िया है, कहीं उनके यहाँ बड़ी पकवान मिलते हैं, बड़ा अच्छा खाना, हा हा हा, और मिलते ही नहीं है, खुद ही लड़ाई करना शुरू कर देते हैं, ठीक है। <laughs> पता चला तो क्या करें, तो इससे बढ़िया है कि वो देख लीजिए कि ईएमएफ तो बढ़ रहा है लेकिन करंट किस पर डिपेंड करती है। दूसरा केस क्या है कि अगर एक्सटर्नल रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा है इन कंपेरिजन टू इंटरनल के, तब क्या करेंगे? तो आप किसको गायब करोगे? स्मॉल are को गायब करोगे। तो I is equal to क्या होगा? N E upon N capital R, E upon R, ठीक है। तो आपको अगर करंट बाई वन सेल निकालें, current by one cell I one मान लें तो ई अपान आर हो जाएगा, जो कि आई के इक्वल हो जाएगा। यानी कि देखिए, अब आपसे कहा जाए कि बताइए करंट हमको ज़्यादा चाहिए तो आप सीरीज में लगाओगे आप Parallel में, तो आप कहेंगे that depends upon the internal resistance, कि उसका एक्सटर्नल रेजिस्टेंस की रस-, के सापेक्ष के रेस्पेक्ट में उसका इंटरनल कैसा है, ठीक है। हाँ, अगर वोल्टेज चाहिए ज़्यादा तो ज़्यादा वोल्टेज किसमें मिलेगा आपको? सीरीज में, और Parallel में वोल्टेज उतना ही मिलेगा जितना एक बैटरी देती है, एक सेल देती है, ठीक है। तो ये पहला केस हो गया, जबकि ईएमएफ। अब Parallel कॉम्बिनेशन की बात होने जा रही है, जबकि ईएमएफ अलग-अलग हो तो क्या करेंगे? अब ईएमएफ अलग-अलग हो तो एन सेल्स मत लीजिएगा, दो तीन सेल जोड़ दीजिएगा, फिर इसी प्रकार से सिमिलरली काम चल जाएगा, ठीक है। ज़रा समझने की कोशिश करिए। हमने कहा ये सेल है और ये सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस है, दूसरी सेल ये है, ये दूसरी का इंटरनल है, तीन ले रहे हैं, तीसरी सेल ये है, ये इसका इंटरनल है, और ये तीनों कायम जुड़ी हुई हैं, Parallel में जुड़ी हुई हैं, है ना। इस प्रकार से Parallel में जोड़ा हुआ है और तीनों मिलकर के किसी एक्सटर्नल रेजिस्टेंस में करंट दे रही हैं, ठीक है। इसका ईएमएफ कितना है? ई वन, इसका कितना है? ई टू, इसका कितना है? ई थ्री, इसका रेजिस्टेंस आर वन, इसका are to, इसका आर थ्री और ये आर। सिंपल सी बात है, अगर ईएमएफ अलग-अलग हैं तो करंट भी अलग-अलग होगी। तो इस सेल की वजह से करंट कितनी फ्लो हो रही है? I one, इसकी वजह से आई टू, धीरे से, इसकी वजह से करंट I three, और तीनों मिलकर के आई, ठीक है। तो पहले ये समझिएगा, ये I one, I two, I three.
यानी I is equal to क्या दिखेगा आपको, I one plus I two plus I three. अब आपको ये आई मिल जाए काम चल जाएगा। जरा सावधान, इसके नेमिंग दे दो, ए बी सी डी। अब आप इसमें किरचॉफ सेकेंड लॉ लगा दीजिए। किरचॉफ का सेकेंड लॉ जो था, लूप रूल, वो क्या था कि in any close loop the total potential difference, sum of the potential difference क्या होता है, जीरो होता है। तो एक क्लोज लूप आपको ये दिख रहा है A B C D E one A दिख रहा है, ये नाम दे दें ई वन। तो आप लिखेंगे in closed loop, in closed loop A B C D E one A. अरे यार नाम देने में क्या दिक्कत है, क्या फिर उसमें डी हम मानेंगे, क्या दिक्कत है, अगर नाम दे दें तो दिक्कत क्या है। By Kirchhoff second law, Kirchhoff second law. भाई मेन हमारा मकसद क्या है कि वो आप लूप पहचान जाए कि किस रास्ते से होकर हम जा रहे हैं। देखिए ध्यान से, अब किरचॉफ सेकेंड लॉ क्या कहता है पहले समझ लीजिए, बाद में शुरू करिए लिखना। अब देखिए हमने कहा था कि ईएमएफ निकालने के लिए रास्ते में कौन-कौन मिलेंगे, यहाँ दो कंपोनेंट मिलेंगे, या तो रेजिस्टेंस मिलेगा और या तो सेल मिलेगी। यहाँ कैपेसिटर और इंडक्टर नहीं मिलेंगे, आगे चल के मिलेंगे, अभी फिलहाल नहीं मिलेंगे। अब हम यहाँ से शुरू करते हैं चलना। इधर देखिए, ये जब रास्ते में गए, इन भाई साहब के पास करंट I three और ये रेजिस्टेंस are था, तो पोटेंशियल डिफरेंस कितना होगा, I R plus या माइनस, करंट के साथ जा रहे हैं, आपके, आपके कैलकुलेशन डायरेक्शन करंट के साथ है तो माइनस हो गया। आगे बढ़े तो हमारा ये सर्किट आया, करंट कितनी है यहाँ पर I one, resistance कितना है <clears throat> R one, minus I one R one. आगे ई एम एफ मिला, प्लस या माइनस, क्योंकि प्लस की तरफ जा रहे हैं, plus E one is equal to zero, फिर यहाँ पहुँच जाएँगे आप। तो हम निकालेंगे क्या इसमें, हम आई वन, हमको करंट निकालनी है तो हम I one निकाल लें यहाँ से, तो इसको उधर शिफ्ट कर दो, तो यहाँ से I one की वैल्यू क्या हो जाएगी, आ जाएगी E one minus I R और अपान आर वन, अपान में आ जाएगा, कोई दिक्कत। हम्म, अब हम दूसरे लूप के लिए ले लें, in loop A B C D E two A, ये रास्ता ले लें, A B C D E two A. जब बताया जाया करे तो ध्यान से देखा करिए, जैसे पिक्चर में होता ना कोई डायलॉग होता जानी, अब मेन डायलॉग देखा नहीं तुमने, हैं, अब बाद में कहें, वो, वो डायलॉग कितना अच्छा था, डायलॉग ही नहीं सुना हमने, ध्यान नहीं दिया, उसमें एक्शन नहीं देखे, तो ध्यान से देखा करिए। इस लूप में जरा देखो क्या, क्या दिख रहा है आपको, माइनस आई कैपिटल आर, आगे गए करंट क्या है यहाँ पर है आई टू है, यहाँ पर क्या है I three है, तो minus I two small R plus E two बराबर जीरो, तो यहाँ से आपका आई टू निकल आएगा, क्या निकलेगा ई टू अप, एक मिनट ये are to है, E two upon R two minus I R upon, similarly कर दे तीसरे के लिए, सिमिलरली यहां से I three क्या निकलेगा, E three upon R three minus I R upon, आपको I one मालूम हो गया, आई टू मालूम हो गया, I three मालूम हो गया, इन सभी वैल्यू को उठा के क्वेश्चन नंबर वन में पुट कर दें। डायग्राम बना लिया है तो रब कर देते हैं इसको, वैसे भी बड़ा गंदा बना है लेकिन बना तो है ही है, समझ में आना चाहिए मेन। देखिए क्या करेंगे, पुटिंग, पुटिंग वर्ड रॉन्ग है लेकिन उससे क्या मतलब है, I three in equation one. देखिए पुटिंग का मतलब जानते क्या होता है, ये चीज़ ऐसे उठाओ यहाँ से, ये रख दो, यहाँ ना रहे फिर ये, अब ये वैल्यू भी पुट करेंगे, यहाँ लिखी भी रहेगी ये, तो सब्स्टिट्यूशन होता है यहाँ पर। लेकिन चूंकि अब सब चल जाता है ना, I one की वैल्यू क्या होगी, E one upon R one minus I R upon R one plus E two upon R two minus I R upon R two plus E three upon R three minus I R upon R three. <clears throat> आपको करंट निकालनी है, आई निकालना है ना, तो जितने भी आई के टर्म है सबको इधर शिफ्ट करना पड़ेगा। देखिए आई कॉमन ले लें, वन ये सब, ये वाला टर्म, ये वाला टर्म, ये वाला इधर आएगा, और प्लस <clears throat> यहाँ से आई कॉमन लिया है, आर बाहर लिख दें तो आएगा one upon R one plus one upon R two plus one upon R three हो गया। और यहाँ क्या बचेगा, E one upon R one plus E two upon R two plus E three upon R three. तो आई की वैल्यू क्या निकलेगी, E one upon R one plus E two upon R two plus E three upon R three divided by one plus capital R one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. तो this is the current in the case of parallel combination when the EMF are different, they are not same. तो उस केस में ये वैल्यू यहाँ पर आएगी, ठीक है। तो ये हमने तीन सेल लेकर के एक बताया फार्मूला, तो यहाँ पर एन सेल्स भी हो सकती हैं, तो आप लिख सकते हैं similarly if there are, if there are N cells, if there are N cells. अब आप कहेंगे यही रूल, अच्छा पहले लगा देते हैं, तो I is equal to क्या हो जाएगा, E one upon R one plus E two upon R two plus so on plus E N upon R N upon one plus capital R one upon R one plus one upon R two plus one plus one upon, इस प्रकार से निकाल सकते हैं। अब आप कहेंगे यही चीज़ आप सीरीज में आप नहीं कर सकते ना, पर उसमें किरचॉफ्स लॉ के लिए पूरा सब सेल्स एक साथ आ जाएंगे, हम भी हम भी हम भी हम भी, कहाँ से कैलकुलेशन करोगे? तो वहाँ पर दो तीन सेल के लिए तो आप कर सकते हैं, ईएमएफ जोड़ सकते हैं, लेकिन अगर एन सेल्स हैं तो या तो उनके ईएमएफ किसी रूल को फॉलो कर रहे हों तब कर ले जाओगे, उनके इंटरनल रेजिस्टेंस भी किसी रूल को A P G P H P कुछ बने तब काम चलेगा, नहीं तो ऐसे नहीं चलेगा। समझ में आ गई बात? ठीक है, तो इसको लगा लीजिएगा। ओके, ठीक।